हेलो डियर स्टूडेंट्स, तो इस वीडियो में हम आपका क्लास नाइन्थ का ये जो आपका मैथ्स का मॉर्निंग शिफ्ट का क्वेश्चन पेपर सॉल्व कर रहे थे, जो कि आपका फाइनल एग्जाम का क्वेश्चन पेपर है, तो इसका हम आगे के क्वेश्चंस का सॉल्यूशन करेंगे। इस पेपर का हमने पिछले वीडियो में, लास्ट वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर 29 तक सॉल्व कर लिया है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 29 हमारा मैं आपको दिखा देता हूँ, ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर 29। तो यहाँ तक हमने लास्ट वीडियो में कर लिया था। अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो वीडियोज़ आपको चैनल पर मिल जाएगा, आप वहाँ से देख लेना। इस वीडियो में हम क्वेश्चन नंबर 30 से सॉल्यूशन करने वाले हैं, तो चलो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर 30। इसमें देखो क्या बोला गया है हमें, एक डॉक्टर किसी बीमारी के निदान के लिए दो तरीके सुझाते हैं, एक केवल दवाइयां लेकर और दूसरा योग द्वारा। तो यहाँ पर देखो ये हमें टेबल दिया गया है एक, ये हमें आयु वर्ग दिया है और यहाँ पर ये जो कॉलम है ये दवाई लेने वाले मरीजों की संख्या दी गई है इसमें, और इस वाले कॉलम में दिया गया है योग करने वाले मरीजों की संख्या। ठीक है, तो हमें क्वेश्चन में बोला गया है कि बारंबारता बहुभुज की सहायता से एक ही आलेख पर मरीजों की संख्या को निरूपित कीजिए। तो हमें एक ही आलेख पर जो मरीजों की ये जो संख्या है इसको हमें निरूपित करना है और बारंबारता बहुभुज हमें बनाकर निरूपित करना है। इस क्वेश्चन को सबसे पहले आप इंग्लिश मीडियम में यहाँ पर रीड कर लेना। ये रहा हमारा टेबल, हमें इंफॉर्मेशन दिया गया है और बोला है represent the data of patients on the same graph by frequency polygons. ठीक है, तो अब देखो इसका सॉल्यूशन हम कैसे करेंगे। हमें इसमें क्योंकि बारंबारता बहुभुज बनाना है, यानी कि जो फ्रीक्वेंसी पॉलीगन होता है वो हमें बनाना है, तो इसीलिए जो हमें यहाँ पर ये आयु वर्ग दिया गया है ना, इसी से हम सबसे पहले क्या करेंगे कि एक और कॉलम बनाएंगे जो कि हमारा होगा क्लास मार्क, यानी कि वर्ग चिन्ह वाला कॉलम। ठीक है, तो सबसे पहले आपको अपने सॉल्यूशन में क्या करना है कि जो हमें टेबल में ये जो तीन कॉलम है, ये फर्स्ट, ये सेकंड और ये थर्ड, ये तीन कॉलम तो आपको बनाना ही है, लेकिन जो ये आयु वर्ग वाला कॉलम है इसके जस्ट बाद आपको एक और कॉलम बनाना है जो कि होगा आपका वर्ग चिन्ह, यानी कि क्लास मार्क वाला। ठीक है, तो इसमें आपको क्या लिखना है, जो हमें हम क्लास मार्क यानी कि वर्ग चिन्ह कैसे निकालते हैं, जो हमें ये आयु वर्ग दिया है इन दोनों को जोड़ के और दो से भाग कर देते हैं। तो 20 और 30 को जोड़ के दो से भाग करेंगे तो ये आ जाएगा हमारा 25। ठीक है, तो ये हो गया हमारा 25। इसके बाद 30 और 40 के साथ भी ऐसे ही करेंगे, या फिर सिंपल तरीका ये है कि दोनों के जो बिल्कुल बीच में आएगा उसे देखेंगे। तो 30 और 40 के बिल्कुल बीच में हमारा 35 आएगा। ऐसे ही 40 और 50 के बीच में 45 हो जाएगा और 50 और 60 के बीच में 55 हो जाएगा। तो ये आपको एक और कॉलम एक्स्ट्रा ऐड करना है जो कि आपका वर्ग चिन्ह का है। ठीक है, अब हम जो हमारा जो हमें बारंबारता बहुभुज बनाना है वो हम कैसे बनाएंगे, इसके लिए सबसे पहले आपको इस तरह से एक वाई अक्ष खींचना है, वाई एक्सिस, और इसके बाद आपको एक एक्स एक्सिस खींचना है। सबसे पहले इसको हम थोड़ा सा स्ट्रेट बनाने की कोशिश करेंगे, बिल्कुल सीधा। तो ये हमने बनाया और इसी तरह से यहाँ से ये इस तरह से, ठीक है। अब हम क्या करेंगे कि यहाँ पर सबसे पहले एक पॉइंट लेंगे, तो यहाँ पर सबसे पहले हम ले लेते हैं 25 का, क्योंकि पहला हमारा जो क्लास मार्क है वो 25 का है, यहाँ पर आप देख सकते हो। इसके बाद दूसरा हम ले लेंगे, दूसरा हमारा है 35, फिर इसके बाद लेंगे 45 का और फिर इसके बाद 55 का। आप जब ग्राफ पर बनाओगे इसे तो आपका बिल्कुल नीट एंड क्लीन बनेगा। यहाँ पर मेरे से थोड़ा बहुत जो मैं रफली बना रहा हूँ इसीलिए थोड़ा बहुत इसमें जो लाइन्स है वो टेढ़ी मेढ़ी हो सकती हैं। इसके बाद एक और हम पॉइंट ले लेंगे जो कि हो जाएगा 65 का, ठीक है। और यहाँ पर जो हमारा ये वाई एक्सिस है इस पर हम क्या करेंगे कि जो नंबर ऑफ पेशेंट्स है वो दिखाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम, मैं यहाँ पर क्या करूंगा कि जो ये नंबर ऑफ पेशेंट्स है यहाँ पर देखो सबसे ज़्यादा जो है वो 36 तक है, तो इसीलिए पाँच पाँच का गैप में मैं यहाँ पर जो मरीजों की संख्या है वो यहाँ पर ले लूंगा, ठीक है। तो ये पाँच, दस, इसके बाद ये हो जाएगा पंद्रह, इसके बाद यहाँ पर हो जाएगा बीस और फिर ये हमारा पच्चीस, इसके बाद ये तीस और ये हो जाएगा हमारा पैंतीस और इसके बाद एक और ले लेंगे, ये हो जाएगा चालीस, ठीक है। तो चालीस तक हमने ये कर लिया। अब सबसे पहले हम जो दवाएं लेने वाले मरीजों की संख्या है उसको हम इस ग्राफ पर दिखाएंगे। तो यहाँ पर दवाई लेने वाले मरीजों की संख्या कितनी है, अठारह है, और हमारा क्लास मार्क जो है वर्ग चिन्ह वो पच्चीस है, यानी कि ये जो पच्चीस है इस पर हम देखेंगे कितने हैं मरीजों की संख्या, अठारह। तो अठारह हमारा कहाँ आएगा, अठारह जो है वो पंद्रह और बीस के बीच में आएगा, बीस से हल्का सा नीचे, यानी कि यहाँ पर हमारा हो जाएगा, और पच्चीस के बिल्कुल सामने हमारा होना चाहिए और अठारह यहाँ पर आ जाएगा, तो अठारह के सामने, यानी कि ये हमारा पॉइंट हो जाएगा। इसके बाद दूसरा है हमारा जो मरीजों की संख्या है वो बाईस है और वर्ग चिन्ह पैंतीस है, तो इस पैंतीस पर अब हम देखेंगे बाईस, बाईस हमारा कहाँ आ जाएगा, ये हमारा बीस के हल्का सा ऊपर, ठीक है, यानी बीस और पच्चीस के बीच में, यानी कि बीस से थोड़ा सा ऊपर, ठीक है। तो ये हमारा ऑलमोस्ट यहाँ पर आ जाएगा। इसके बाद अगला जो है वर्ग चिन्ह वो पैंतालीस का है, जिसमें मरीजों की संख्या तीस है, तो पैंतालीस ये रहा और मरीजों की संख्या तीस हम देखेंगे तो तीस हमारा ये रहा यहाँ पर, तो इसके सामने ये पॉइंट हमारा हो जाएगा।
इसके बाद अगला जो वर्ग चिन्ह है वो 55 है, जिसमें मरीजों की संख्या जो है वो 36 है, तो 55 ये रहा। अब मरीजों की संख्या 36, तो ये हमारा जो है 35, तो ये रहा 35 से थोड़ा सा ऊपर, यानी कि ऑलमोस्ट हमारा यहाँ पर आ जाएगा पॉइंट। ठीक है, आप जब ग्राफ पेपर पर बनाओगे तो आपका बिल्कुल क्लीन और क्लियर नजर आएगा कि आपको कौन सा पॉइंट कहां पर लेना है। तो ये हमने चार पॉइंट बना दिए हैं और ये जो चारों पॉइंट्स हैं ये दवाई लेने वाले मरीजों की संख्या को दिखाते हैं। तो इनको अब हम स्केल की हेल्प से ज्वाइन कर देंगे। मैं यहाँ पर रफली ज्वाइन करूंगा, कुछ इस तरह से हम चारों जो पॉइंट्स हैं इनको ज्वाइन कर देंगे। तो ये हमारा जो है बारंबारता बहुभुज बन गया, जो दवाई लेने वाले मरीजों की संख्या है उनका। अब दूसरा जो हमारा ये वाला कॉलम है योग करने वाले मरीजों की संख्या, तो इसको भी अब हमें इसी ग्राफ पर दिखाना है। तो ये अब हम कैसे दिखाएंगे, इस बार भी जो हमारा वर्ग चिन्ह है वो सेम ही रहेगा और इसमें मरीजों की संख्या पहला है छह, तो इस जो हमारा वर्ग चिन्ह है 25, इस पर हम छह लेंगे। छह हमारा क्या है, मरीजों की संख्या, तो ये मरीजों की संख्या है, तो पांच से हल्का सा ऊपर यानी कि यहां पर हमारा आ जाएगा। इसके बाद वर्ग चिन्ह 35 में मरीजों की संख्या कितनी है, 14 है, तो ये रहा 35 हमारा वर्ग चिन्ह और 14 जो है वो 15 से थोड़ा सा नीचे आएगा यानी कि यहां पर। इसके बाद अगला जो वर्ग चिन्ह है वो 45 है, इसमें मरीजों की संख्या है 25, तो ये रहा 45, मरीजों की संख्या 25 जो है वो हमारा यहां पर आ जाएगा, यानी कि ये रहा 25, इसके जस्ट सामने ये हो जाएगा। इसके बाद 55 वाला जो हमारा वर्ग चिन्ह है इसमें मरीजों की संख्या है 28, 28, तो ये रहा 55, 28 जो है वो 30 से हल्का सा नीचे आएगा यानी कि यहाँ पर, ये हमारा 30 है, 30 से थोड़ा सा नीचे यानी कि ऑलमोस्ट यहाँ पर। तो ये हमने पॉइंट्स दिखा दिए हैं योग करने वाले मरीजों की संख्या का। अब इसको भी हम ज्वाइन कर देंगे। अब लेकिन इसको भी हम इसी तरह से ज्वाइन करेंगे जैसा हमने ये दवाई लेने वाले मरीजों की संख्या को ज्वाइन किया है, तो इसमें हमें कोई डिफरेंट नहीं नजर आएगा। तो हम दोनों को अलग-अलग दिखाने के लिए इस वाले को जो चारों पॉइंट्स हैं इनको ज्वाइन करने के लिए हम जो डॉटेड लाइन है उसका यूज करेंगे। तो हम इस तरह से ज्वाइन कर देंगे, ठीक है। तो ये हमें क्लियर अच्छे से समझ में आ जाएगा। अब तो ये हमारा बन गया बारंबारता बहुभुज। अब हमने कौन से जो मरीज है उनको डार्क लाइन से और कौन से मरीजों को डॉटेड लाइन से दिखाया, ये भी हमें शो करना पड़ेगा। तो इसीलिए यहाँ पर मैं नीचे लिख दे रहा हूँ, जो हमारे दवाई लेने वाले मरीज है उनको हमने डार्क लाइन से शो किया है, तो इसीलिए यहाँ पर हम लिखेंगे कि दवाई वाले मरीज, ठीक है, और इसके सामने इस तरह से हम डार्क लाइन बना के दिखा देंगे। और दूसरे हैं योग करने वाले मरीज, तो योग वाले मरीजों को हमने कैसे दिखाया है, डॉटेड लाइन से। तो इस तरह से हमें सॉल्यूशन करना है जो हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी है उसका। हमें बारंबारता बहुभुज बनाना था तो ये हमने बनाकर दिखा दिया है, ये हमारा हो गया सॉल्यूशन कंप्लीट, ठीक है। तो अब चलते हैं नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर थर्टी वन पर। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन को आप देख सकते हो, ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी वन। इसमें बोला है यदि पी एक्स ये हमें दिया गया है तो P one plus P minus one plus P two का मान ज्ञात कीजिए। तो इसमें हमें इसका मान ज्ञात करना है। अब देखो इसका सॉल्यूशन हम कैसे करेंगे। सबसे पहले जो हमें पॉलिनोमियल दिया है, ये हमें पॉलिनोमियल दिया गया है, तो इसमें यहाँ पर सबसे पहले p और वन है, इसका मतलब इस पॉलिनोमियल में, इस बहुपद में जहां x है वहां पर हमें सबसे पहले x की वैल्यू वन पुट करना है। तो सबसे पहले हमारा है p, इसके बाद ये है x, तो x की वैल्यू सबसे पहले हमें क्या लेना है, वन, तो वन लेंगे। इक्वल में यहाँ पर सबसे पहले x स्क्वायर है तो x की वैल्यू वन लेना है और ये स्क्वायर आ गया, माइनस में थ्री है, फिर इसके बाद यहाँ पर x है तो x की वैल्यू हमें वन लेना है और इसके बाद प्लस में हमारा है टू। अब इसको सॉल्व करेंगे तो वन का स्क्वायर वन हो जाएगा, माइनस तीन और एक का गुणा करेंगे तीन आएगा, प्लस में क्या है दो। अब ये एक और ये प्लस में दो, ये हो गया तीन, ये माइनस का तीन, तो ये कितना आ जाएगा जीरो, ठीक है। तो x की वैल्यू वन लेने पर हमारा आंसर क्या आया, जीरो। अब इसके बाद यहाँ पर दूसरा है p माइनस वन, यानी कि अब हमें x की वैल्यू माइनस वन लेकर सॉल्व करना है। तो अब हमारा हो जाएगा p और x की वैल्यू अब क्या लेना है, माइनस का वन। इक्वल में क्या है, इक्वल में हमारा x स्क्वायर है सबसे पहले, तो x की वैल्यू माइनस वन लेंगे और ये स्क्वायर, फिर माइनस में थ्री और x है तो x की वैल्यू माइनस वन और फिर प्लस में है हमारा टू। अब इसको सॉल्व करेंगे तो माइनस एक का स्क्वायर करेंगे एक आएगा, माइनस तीन और माइनस एक का गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा प्लस का तीन और प्लस में हमारा है दो, तो ये एक और तीन चार और दो छः, तो ये आ गया हमारा छः आंसर, ठीक है, x की वैल्यू माइनस वन लेने पर। और तीसरा है पी टू, यानी कि अब हमें x की वैल्यू टू लेकर सॉल्व करना है। तो यहाँ पर सबसे पहले लिख लेते हैं p, x की वैल्यू इस बार हमें टू लेना है, इक्वल में क्या है हमारा x स्क्वायर है तो x की वैल्यू टू और ये स्क्वायर, फिर माइनस में है थ्री और x है, x की वैल्यू टू लेना है और प्लस में हमारा है टू, तो ये हो जाएगा दो का स्क्वायर करेंगे चार, माइनस तीन और दो का गुणा करेंगे तो माइनस छः और प्लस में हमारा है दो, तो ये चार और ये दो, ये हो गया हमारा छः और माइनस में छः है तो आंसर क्या आ जाएगा जीरो। तो यहाँ पर x की वैल्यू टू पुट करने पर आंसर जीरो आया है। अब हमसे क्या पूछा था वो हम बड़े ही आसानी से बता सकते हैं, ठीक है। तो हमसे इसका मान पूछा गया है, तो अब देखना इसका मान हम कैसे बता सकते हैं। इसके लिए हम क्या करेंगे कि यहाँ पर सबसे पहले P1 है, तो P1 की वैल्यू क्या आया है, हमने x की वैल्यू वन पुट किया था तो हमारा आंसर आया था जीरो, तो इसीलिए P1 की प्लेस पर हम जीरो लिख देंगे। फिर क्या है प्लस, तो ये प्लस लगाएंगे और फिर p माइनस वन है तो x की वैल्यू माइनस वन लेने पर आंसर सिक्स आया था, तो यहाँ पर सिक्स लिखेंगे। फिर प्लस में p2 है तो ये प्लस x की वैल्यू टू लेने पर आंसर हमारा ये देखो जीरो आया है, तो यहाँ पर जीरो हो जाएगा। अब इन सबको सॉल्व करेंगे तो आंसर हमारा क्या आएगा, आंसर आ जाएगा हमारा सिक्स, तो यही हो जाएगा आंसर, ठीक है। तो I hope आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया, इजीली समझ में आ गया है और इस तरह से हमने इसको भी कर लिया। मैं आपको काफी डिटेल में एक्सप्लेनेशन के साथ आपको समझा रहा हूं, इसीलिए आपके मन में कोई भी डाउट नहीं बचा होगा किसी भी क्वेश्चन के रिगार्डिंग, ठीक है। तो इसीलिए वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना इतना एफर्ट के लिए। और अब इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी वन हो गया, अब नेक्स्ट हमारा आएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी टू। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी टू जो है ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी टू से हमारा खंड घ शुरू हो जाता है, ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हो। और खंड घ में जितने भी क्वेश्चन हैं सारे आपके पांच पांच नंबर वाले क्वेश्चन हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, इसके बाद थर्टी थ्री, थर्टी फोर और थर्टी फाइव, यानी कि चार क्वेश्चंस सेक्शन डी में यानी खंड घ में हमें दिए हैं। तो जो सेक्शन डी है खंड घ पांच पांच नंबर वाले क्वेश्चन जिसमें दिए गए हैं, इनको मैं आपको किसी और वीडियो में करा दूंगा, ठीक है। सबसे पहले यहां पर देखो क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स से जो है यहां से आपका खंड अंग यानी कि जो सेक्शन ई है वो शुरू हो जाता है। और ये जो सेक्शन ई है इसमें आपके केस स्टडी वाले क्वेश्चंस दिए गए हैं। तो केस स्टडी वाले क्वेश्चन भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, इसीलिए सबसे पहले मैं आपको ये केस स्टडी वाले क्वेश्चंस को कराने जा रहा हूं, ठीक है। तो देखना क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है सबसे पहले हमारा ये केस स्टडी वाला क्वेश्चन है। इस सेक्शन ई में टोटल आपके तीन केस स्टडी वाले क्वेश्चंस दिए गए हैं, ठीक है। तो सबसे पहले इसे मैं आपको कंप्लीट कराऊंगा, उसके बाद ही जो सेक्शन डी है पांच पांच नंबर वाले क्वेश्चंस उनको मैं आपको कराऊंगा नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। तो ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स। इसमें बोला गया है एक आइसक्रीम वाला दो प्रकार से आइसक्रीम को परोसता है, या तो अर्धगोलाकार कटोरे में या शंकु में। शालिनी शंकु में आइसक्रीम खरीदती है, जबकि जो रागिनी है वो अर्धगोलाकार कटोरे में लेती है। अर्धगोलाकार कटोरे की त्रिज्या टेन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर है और शंकु की त्रिज्या थ्री पॉइंट फाइव सेंटीमीटर तथा ऊंचाई ट्वेल्व सेंटीमीटर है। तो ये हमें इंफॉर्मेशन दिया गया है। अब इस इंफॉर्मेशन के बेस पे यहां पर देखो तीन क्वेश्चंस पूछे गए हैं। फर्स्ट है कि सबसे पहले बोला है उपयुक्त जानकारी के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पहला क्वेश्चन है कि शालिनी के शंकु की तिर्यक ऊंचाई ज्ञात कीजिए, यानी कि ये जो शंकु है इसकी हमें तिर्यक ऊंचाई ज्ञात करनी है। ठीक है, अब तिर्यक ऊंचाई कैसे ज्ञात करते हैं, ये हमारा है फर्स्ट पार्ट क्वेश्चन नंबर 36 का। तो तिर्यक ऊंचाई यानी कि स्लैंट हाइट यानी कि एल की वैल्यू, तो एल का मान निकालने के लिए हमारे पास एक फॉर्मूला होता है जो कि होता है under root H square plus R square. ठीक है, अब हमें शंकु की तिर्यक ऊंचाई निकालनी है, तो जो हमें ऊंचाई है वो 12 सेंटीमीटर दिया है और त्रिज्या 3.5 सेंटीमीटर, तो h की जगह पर क्या लेंगे, 12 लेंगे और ये स्क्वायर प्लस r की जगह पर 3.5 लेंगे, ये 3.5 और स्क्वायर। अब इसको सॉल्व करेंगे तो 12 का स्क्वायर क्या होता है 144 प्लस 3.5 का स्क्वायर क्या होता है, ये होता है हमारा 12.25। ठीक है, अब इनको हम ऐड करेंगे तो 144 प्लस 12.25, इसको ऐड करने पर 156.25 आ जाएगा। और जब 156.25 को रूट से बाहर निकालेंगे तो आंसर आएगा 12.5 सेंटीमीटर, यानी कि 12.5 सेंटीमीटर का 12.5 का जो स्क्वायर होता है वो ये होता है हमारा, तो इसीलिए इसका स्क्वायर रूट 12.5 हो जाएगा। तो ये हो गया हमारा L की वैल्यू, यानी कि फर्स्ट का आंसर यही है। ठीक है, तो ये हो गया फर्स्ट पार्ट। इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट सेकंड पार्ट पर। तो सेकंड पार्ट में हमसे बोला गया है यदि दुकानदार शंकु को कागज में लपेटता है तो कागज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो अब हम करेंगे सेकंड पार्ट को। हमसे क्या बोला है कि जो शंकु है उसको, यानी कि जो शंकु वाला आइसक्रीम है उसको दुकानदार कागज से लपेटता है, तो कागज का क्षेत्रफल बताना है। अब जो शंकु है उसको चारों तरफ से ही तो लपेटेगा जो दुकानदार है वो कागज से, तो इसीलिए हम इसका शंकु का जो वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है वो निकाल देंगे। यानी कि क्षेत्रफल यानी कि एरिया निकालने के लिए कौन सा फॉर्मूला लगाएंगे, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल का क्या फॉर्मूला होता है शंकु का, ये होता है पाई आर एल। तो इसीलिए पाई की वैल्यू हो जाएगा बाईस बटे सात इंटू आर यानी कि त्रिज्या, त्रिज्या कितनी दी गई है शंकु की, 3.5 सेंटीमीटर। तो 3.5 में पॉइंट हटाकर मैं इसको पैंतीस बटे दस लिख सकता हूं, तो ये हमने लिख दिया। इंटू में एल, एल हमने अभी निकाला था, ये रहा, तो ये 12.5 है, इसमें से भी पॉइंट हटाकर मैं इसको 125 बटे में 10 लिख सकता हूं, पॉइंट हटा दिया हमने। ठीक है, तो ये हो जाएगा सात एकम सात, सात पंजे पैंतीस, पांच एकम पांच, पांच दूना दस, दो के पहाड़े से एक बार में और ये ग्यारह बार में कटेगा, और ये हमारे पांच के पहाड़े से दो बार में और ये पांच के पहाड़े से पाँच, पाँच दूना दस और पाँच पंजे पच्चीस, यानी कि पच्चीस बार में कट जाएगा। ठीक है, अब ऊपर बचा ग्यारह और पच्चीस, इनका गुणा करके और नीचे दो बच रहा है तो दो से जब भाग करेंगे तो ये आ जाएगा one thirty seven point five और ये सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये आ गया हमारा क्षेत्रफल कागज का। ठीक है, एक सौ सैंतीस पॉइंट पांच सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये हो गया सेकंड पार्ट। अब करेंगे थर्ड पार्ट। तो थर्ड पार्ट में बोला गया है कि रागिनी को कितनी आइसक्रीम मिली। अब इसके लिए हमें देखना पड़ेगा कि जो रागिनी है वो कौन से, किस तरह से वो आइसक्रीम ले रही है। जो रागिनी है, रागिनी के बारे में हमसे बोला गया है कि जो रागिनी है वो अर्धगोलाकार कटोरे में आइसक्रीम लेती है। ठीक है, तो इसीलिए अगर वो अर्धगोलाकार कटोरे में आइसक्रीम ले रही है तो हमें क्या करना पड़ेगा कि जो अर्धगोला है उसका आयतन निकाल देंगे। ठीक है, तो हमें पता चल जाएगा कि रागिनी को कितनी आइसक्रीम मिली। तो इसीलिए यहां पर हम लिखेंगे आयतन। अब आयतन किसका निकाल रहे हैं हम, अर्धगोले का, क्योंकि वो जो आइसक्रीम है वो अर्धगोलाकार कटोरे में ले रही है। तो अर्धगोले का आयतन वाला क्या फॉर्मूला होता है, टू बाई थ्री यानी दो बटे तीन पाई आर क्यूब. ठीक है, अब इसमें वैल्यू पुट करेंगे। सबसे पहले दो बटे तीन उतारा इंटू पाई की वैल्यू बाईस बटे सात इंटू आर क्यूब है, यानी कि त्रिज्या जो है कितना दिया गया है अर्धगोले का, वो है टेन पॉइंट फाइव। अब इसमें मैं क्या करूंगा कि पॉइंट हटाकर एक सौ पांच बटे दस लिख सकते हैं, और क्योंकि यहाँ पर क्यूब लगा हुआ है तो इसीलिए इस त्रिज्या को हमें तीन बार इस तरह से लिखना पड़ेगा। ठीक है, तो ये हमने लिख दिया। अब इसको हमें काटा पीटी करना पड़ेगा, इसमें थोड़ा सा हमें देखना पड़ेगा कैसे कटेगा। सबसे पहले इसमें हमारा क्या है कि ये दोनों पांच के पहाड़े से कट जाएंगे, ये पांच के पहाड़े से दो बार में और ये पांच के पहाड़े से इक्कीस बार में। ये सात एकम सात, ये सात या इक्कीस कट जाएगा और ये तीन से तीन कट जाएगा। ठीक है, और ये हमारा जो दो से दो है ये भी कट गया। अब ये दोनों हमारे, ये पांच के पहाड़े से इक्कीस बार में कट गया और ये पांच के पहाड़े से दो बार में। ठीक है, और ये दो के पहाड़े से एक बार में और ये हमारा ग्यारह बार में कट गया। ऐसे ही पांच के पहाड़े से ये हमारा इक्कीस बार में और ये दो बार में कट जाएगा। तो अब ऊपर क्या बचा, ग्यारह, इक्कीस और इक्कीस और नीचे दो, तो गुणा करके और दो से जब भाग कर देंगे तो आंसर आ जाएगा हमारा दो हजार चार सौ पच्चीस पॉइंट पांच सेंटीमीटर क्यूब। ठीक है, चौबीस सौ पच्चीस पॉइंट पांच सेंटीमीटर क्यूब, यही हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, यानी कि इतना जो आइसक्रीम है वो किसको मिला है, रागिनी को। अब इसी क्वेश्चन में यहाँ पर देखो अथवा में भी दिया गया है, तो इस वाले को छोड़ करके आप चाहे तो ये वाला कर सकते हो। इसमें बोला है कि शालिनी को कितनी आइसक्रीम मिली, तो इसको भी हम सॉल्व करेंगे। शालिनी को कितनी आइसक्रीम मिली ये कैसे पता लगाएंगे? जो शालिनी है वो शंकु में आइसक्रीम लेती है, यानी कि ये जो शंकु है इसमें उसे आइसक्रीम खरीदती है वो, ठीक है। तो अब ये पता लगाने के लिए कि शालिनी को कितनी आइसक्रीम मिली, इसके लिए हम जो ये शंकु है ना इसका आयतन निकालेंगे। तो यहाँ पर हम लिखेंगे आयतन। अब शंकु के आयतन निकालने का सूत्र क्या होता है, फॉर्मूला ये होता है एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है। अब इसमें वैल्यू पुट करेंगे, एक बटे तीन इंटू पाई की वैल्यू बाईस बटे सात इंटू आर स्क्वायर, आर कितना है त्रिज्या शंकु का तीन पॉइंट पाँच, तो पॉइंट हटा के मैं पैंतीस बटे दस लिख दूं, इंटू में स्क्वायर है इसीलिए दो बार लिखना पड़ेगा, और गुणा में एच, एच कितना दिया है बारह सेंटीमीटर, तो यहाँ पर बारह आ जाएगा। अब सबसे पहले ये पाँच सात के पहाड़े से एक बार में और ये सात के पहाड़े से पांच बार में, पांच एकम पांच और ये पांच दूना दस कट गया, ये दो के पहाड़े से एक बार में और ये ग्यारह बार में कटेगा, तीन एकम तीन और ये हमारा तीन चौक बारह कट गया, और इसके अलावा पांच के पहाड़े से सात बार में, पांच सत्ते पैंतीस और ये पांच के पहाड़े से दो बार में कट गया, दो एकम दो और ये दो दूना चार, क्या बचा ग्यारह सात और दो, सात दूना चौदह, चौदह का ग्यारह में गुणा करेंगे तो ये आ जाएगा हमारा one fifty four centimetre cube, ठीक है। तो ये हो गया हमारा आंसर। आई होप आपको ये भी इजीली समझ में आ गया है। इसके बाद ये तो हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है, क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, इसके बाद अगला है आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी एट। तो इन दोनों केस स्टडी वाले क्वेश्चंस को मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में करा दूंगा। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना और अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर कर देना ताकि उन्हें भी बेनिफिट।